अप समर्पन नहीं लाएंगे इस सद्गुरु सत्ता में अपने आत्मा को समर्पित नहीं कर देंगे सारे डिक समर्पन की जरूरत नहीं है सारे डिक समर्पन अभी भी हम कर रहे हैं हम आपके सामने बोल रहे हैं हम समय निकाल कर सद्गुरु सत्ता का असिरवाद लेने के लि लिया है नित्यनादी सद्गुरु ने जो उन्हें सद्गुरु प्रदान किया था और उनको कहा था कि आपके द्वारा इस संसार में इस विश्व में मानव कल्यानार्त हे तू सुरवेद भीहंगम योग और ब्रह्म विद्या का प्रचार होगा मानव जाती का कल्या नहीं आ में सबके द्वारा होना है अभ्यास सद्गुरु सब्सक्रा प्रण के लिए जिन्होंने लाखो लोगों के को मोक्ष प्राप्टि का लाखो लोगों के आवागमन को रोकने का आप बाधा बाधित कर दे नहों आप बाहर बांद उस माघ के गर्व में ज़ू मैना पूल्टे लटके रहते हैं और अंदर ही अंदर आप प्रमेश्वर से कहते हैं कि हमें बाहर निकालो ओप ने मलमुत्र में आपको पता ही नहीं हमने क्या पहले किया था और क्या बात आज वही इस्तिति हमारी है हम भूल गया है कि हम कहां से आये हैं हम उस ब्रह्म सरोवर के निवासी थे हम उस परमात्मा के अभे नांग हैं उस आत्मा के टुकरे हैं उस परमपिता परमेश्वर के हम पुत्र हैं। उस ब्रह्म सरोवर के हम निवासी हुए स्वेत प्रकास के हम जीव। आज हमें आना पर रहा है कुछ भूलवस। कुछ हमने गलती करी थी कुछ अज्ञानता थी हम में कुछ हो गई होगी इतना तो हम ज्ञानी भी नहीं है इसी अज्ञानता को दूर करने का प्रयास सद्गुरु सब्ता ने हमें सिखलाया है उन्होंने कहा है कि आप हमारे बताए एक सिस्टमेटिक जो साधना पद्धती है उसको आप 10 मिनट सुवह और 10 मिनट साम करे और अगरिम 6 महीने तक अगर आप सही से नियम बद्ध होकर क्रम बद्ध पद्धती साधना पद्धती जो बतलाई जाएगी उसका समय सीमा में चीजों को दिमाग से सभी चीजों को आप अपने मन से हटा करके आप जब उसका साधना करेंगे तो आपको अन्हों होगा निश्चत रूपेन होगा और यही गोतम भीया ने कहा कि आपकी जब आत्मा धरातल से जब भक्ति प्रारंब होगी